अस्सलाम मेरे चैनल Spice khana with Nazia में आपका वेलकम है। आज मैं बनाऊँगी turai ki sabji. बिल्कुल नए तरीके से। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। इसको हम बहुत अलग और नए तरीके से बनाएँगे। बनाना बिल्कुल इजी है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। दो बड़े चम्मच सरसों के तेल को यहाँ पर मैं गरम कर ले रही हूँ। आप चाहें तो किसी और भी ऑयल में बना सकते हैं। सरसों के तेल को अच्छे से गर्म करना बहुत ही ज़रूरी होता है, नहीं तो उसमें एक कच्चेपन की स्मेल आती है। यहाँ पे थोड़ा सा हमें खड़ा ज़ीरा देना है, एक चीज़ पत्ता देना है। यहाँ पर एक बड़े साइज़ के प्याज को मैं ग्राइंड करके दे रही हूँ। अब हमें इसे मिक्स कर लेना है। एक चम्मच लहसुन का पेस्ट देकर हमें इसे मिक्स कर लेना है। अब हमें कुछ पाउडर मसाले ऐड करने हैं। हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी powder, one teaspoon salt, half teaspoon धनिया पाउडर। सारे मसाले को अच्छे से मिक्स करते हुए चला लेना है। एक मीडियम साइज़ के टमाटर को हमें कट करके देना है। एक मिनट टमाटर को मसाले के साथ मिक्स करते हुए पका लेना है, जिससे कि टमाटर का कच्चापन निकल जाएगा और सारे मसाले जो हैं टमाटर के साथ अच्छे से पक जाएँगे। पकते हुए एक मिनट हो गए हैं तो तेल भी सेपरेट हो गया और सारे मसाले और टमाटर अच्छे से पक गए हैं। यहाँ पे मैं turai ki sabji मूंग और मसूर दाल को मिक्स करके बना रही हूँ। ये turai ki sabji बहुत ही टेस्टी लगती है। मूंग और मसूर दाल मिक्स करके बनाएं एक बार। अब इसे हमें मसाले के साथ एक मिनट भूंज लेना है। दाल को एक मिनट हो गए हैं भूनते हुए। अब सारे कटे हुए turai को हमें दे देना है। देकर हमें इसे मिक्स कर लेना है मसालों के साथ। अच्छे से मिक्स कर लेना है कि सारे turai में मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं। turai को हमें तब तक भूनना है जब तक कि turai हमारी सॉफ्ट ना हो जाए और इसमें से पानी ना छूटने लगे। आपको खुद ही लगने लगेगा कि turai हमारी सॉफ्ट हो गई है और पानी छोड़ रही है। turai हमारी अच्छे से भून चुकी है। अब इसमें पानी हमें ऐड करना है, तो मैं यहाँ पे हाफ कप पानी को ऐड कर रही हूँ। पानी हमें ज़्यादा ऐड नहीं करना है क्योंकि turai खुद ही पानी छोड़ देती है। तो हाफ कप में हमारी सब्ज़ी बनकर परफेक्ट रेडी हो जाएगी। अब इसे हमें चला लेना है अच्छे से। अब हमें इसे कवर कर देना है। कवर करके हमें मीडियम फ्लेम पर इसे पका लेना है। 10 से 15 मिनट इसे पका लेना है और बीच-बीच में इसे चेक भी करते रहना है कि ये सटे नहीं।
लेगा तो वो हम समझ।
तो पंद्रह से बीस मिनट हो turai ki sabji पकते हुए।
15 मिनट हो गए हैं तो इसे चेक कर लेते हैं।
देखिए हमारी turai ki sabji अच्छे से बन चुकी है।
तो turai ki sabji हमारी परफेक्ट बन के उतरी है।
तो दाल भी सॉफ्ट हो गए हैं, फिर दे देना है। यहाँ पे मैं हरा मिर्च और धनिया दे रही हूँ बहुत सारे, इसे देने से टेस्ट अच्छा हो जाएगा।
कुछ कटे हुए धनिया के पत्ते और हरी मिर्च दे देते हैं। देकर इसे मिक्स कर लेते हैं।
तो मिक्स कर लेते हैं।
हाफ़ टी स्पून हमें यहाँ पे भुना हुआ ज़ीरा देना है।
अब यहाँ पे हाफ़ टी स्पून भुना हुआ जीरा ऐड कर रही हूँ।
हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर देना है। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है।
होम मेड गरम मसाला ऐड कर रही हूँ।
आप इसे चावल रोटी के साथ सर्व करें, ये बहुत ही टेस्टी होती है।
और इसे देकर हमें मिक्स कर लेना है। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, फ्लेवर बहुत ही अच्छा आ जाएगा।
मेरी ये वीडियो कैसी लगी तो आप हमें ज़रूर बताएँ।
तो हमारी तुरई की सब्ज़ी बनकर रेडी हो गई है।
मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, मेरे वीडियो को लाइक करें, अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करना ना भूलें।
एक बार देखिए कितनी बढ़िया से तुरई की सब्ज़ी हमारी बनकर रेडी हो गई है, ठीक है।
एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।
तो देखिए बहुत बढ़िया सी तुरई की सब्ज़ी हमारी बनकर रेडी।